तो टाइम मैनेजमेंट की समस्या के समाधान के लिए मैं आपको एक फॉर्मूला बताता हूँ। इस फॉर्मूला को मैं खुद फॉलो करता हूँ। देखिए, टाइम को यदि हम देखें तो टाइम तीन चीज़ों से मिलकर बना हुआ है। तीन चीज़ें हैं जो टाइम को जोड़ करके रखती हैं। सबसे पहली चीज़, हर समय हम कुछ ना कुछ कर रहे होते हैं। पूरे दिन में यदि आप देखो 24 घंटे में कोई ना कोई एक्टिविटी के साथ हम जुड़े होते हैं। तो टाइम क्या है, एक कार्य विभाजन है। कुछ ना कुछ आप कर रहे होगे। कई बार ये होता है कि आप वो सब कुछ कर रहे होते हो जो आपके मन मुताबिक है। कई बार आप ऐसा कर रहे होते हो जो आपके मन मुताबिक नहीं होता, फिर भी आप कर रहे हो उसे, है ना। आपका मन नहीं है कि आप पूरे दिन पढ़े ही रहें, सोते ही रहें, फिर भी आप उसे कर रहे होते हो। आपका मन नहीं होता कि यार आप पूरे दिन पढ़ें ना, फिर भी आप उसे कर रहे होते हो। तो लेकिन कोई ना कोई एक्टिविटी में होते हैं हम लोग पूरे दिन 24 घंटे में, चाहे वो सोना हो, चाहे खाना हो, चाहे पढ़ना हो, है ना। तो टाइम क्या है, कार्य विभाजन है। एक तरीके से कार्यों का विभाजन हमने कर रखा है। कई बार हमारे मन मुताबिक होता है, कई बार मन मुताबिक नहीं होता है। दूसरा जो सबसे महत्वपूर्ण मुझे टाइम को लेके समझ में आया वो ये है कि टाइम एक ऊर्जा है, टाइम एक एनर्जी है। कैसे एनर्जी है? आप देखेंगे कि 24 घंटे में हर समय आपकी एनर्जी एक जैसी नहीं होती है। 365 दिन में हर समय आपकी एनर्जी एक जैसे नहीं होती है। कभी आपकी एनर्जी बहुत हाई होती है, कभी आपकी एनर्जी बहुत लो होती है। साल के 365 दिन देखेंगे तो आपको हर दिन आपकी एनर्जी में चेंज दिखेगा। या फिर 24 घंटे में पूरे दिन को यदि आप ऑब्जर्व करें तो आप पाएंगे कि आपकी एनर्जी में एक चेंज है। होता है कि नहीं होता, ये बताइए। सुबह आप बहुत एनर्जेटिक फील करेंगे, कई बार सुबह भी अच्छा फील नहीं करते हैं क्योंकि रात को लेट नाइट सो रहे होते हैं, या कई बार शाम को बहुत एनर्जेटिक फील करेंगे। किसी दिन पूरा दिन ऐसे ही निकल जाता है जिसमें एनर्जी फील ही नहीं होती है, ऐसा लगता है कि यार अस्वस्थ हो गए तो ऐसा महसूस होता है। तो टाइम क्या है? दूसरा, यदि टाइम को दूसरे नजरिए से देखें तो क्या है, टाइम एक एनर्जी, एक ऊर्जा। पहले नजरिए से यदि आप टाइम को देखेंगे तो टाइम क्या है, पहले नजरिए से टाइम एक कार्य विभाजन है। दूसरे नजरिए से देखें तो टाइम एक ऊर्जा है, है ना। अब यदि टाइम एक ऊर्जा है तो आपका जो मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्क है उसको सबसे एनर्जेटिक टाइम पे करना चाहिए, जो आपके लिए सबसे महत्वपूर्ण है। आपकी एक प्राथमिकता होगी कि आपको आपके जो लक्ष्य होता है उस लक्ष्य के आधार पे हम प्राथमिकताओं का निर्धारण करते हैं, और वो जो प्राथमिकता का निर्धारण हम करते हैं उस हिसाब से जो सबसे महत्वपूर्ण चीज है उसे सबसे पहले करना चाहिए हमें, जब सबसे एनर्जेटिक टाइम हमारा हो। अब देखो ये सबका अलग-अलग हो सकता है।
<coughs> किसी का शाम का टाइम हो सकता है, किसी का सुबह का टाइम हो सकता है, किसी का दोपहर का टाइम हो सकता है। जैसे मैं अपना बताता हूँ, मेरा सुबह का टाइम सबसे एनर्जेटिक टाइम होता है, मतलब आपको ह्यूज लेवल एनर्जी होती है सुबह से लेकर के। यदि सुबह मैं साढ़े पाँच बजे की बात करूं तो साढ़े पाँच बजे से लेकर के मेरी एनर्जी चार पाँच बजे तक बहुत अच्छी रहती है। चार पाँच बजे के बाद जैसे ही टाइम थोड़ा सा चेंज होगा तो फिर एनर्जी थोड़ा लो होनी चालू होती है, क्योंकि मैं रेगुलर फिर कंटिन्यूअस हो जाते हैं, आठ दस घंटे काम किया, फिर बॉडी की जितनी एनर्जी है कंज्यूम हो जाती है, समझ रहे हैं? तो आपको अपना पहले तो ये तय करना पड़ेगा कि दिन में किस अवधि में आप सबसे एनर्जेटिक रहते हैं। आमतौर पे सुबह का टाइम सबका एनर्जेटिक होता है, यदि आप उस टाइम को उस हिसाब से रेगुलेट करते हुए चले तो ठीक है। जैसे जैसे दिन होगा तो आपका जैसे शेयर मार्केट होता है ना, कई बार दिन में सुबह खुलते ही उसके भाव बहुत चढ़े होते हैं, शाम में जाते जाते गिर जाता है मार्केट पूरा। कई बार ऐसा होता है कि दिन में डाउन गिरता है और शाम में बढ़ जाता है। तो वैसे ही आपकी भी जिंदगी है शेयर मार्केट की तरह, कई बार भाव अच्छे खुलते हैं और शाम को गिर जाते हैं, कई बार सुबह भाव गिरे हुए मिलते हैं। तो टाइम एक एनर्जी है, इस कॉन्सेप्ट को दिमाग में बैठा लो, इसको लिख लो, समय ऊर्जा है, है ना। अब समय यदि ऊर्जा है तो अब समय का प्रयोग करना भी आपको इसी हिसाब से सीखना पड़ेगा। आप यदि सोचें कि सबसे कठिन सब्जेक्ट सबसे लेस एनर्जी टाइम पीरियड पे करेंगे आप, तो वो सब्जेक्ट और कठिन हो जाएगा आपका। और सबसे कठिन, जैसे कि मान लीजिए उत्तर लेखन, आंसर राइटिंग में आप लोगों को हमेशा कहता हूं कि यदि ias और पीसीएस एग्जाम निकालना है तो इसका एक ही माध्यम है, आपका उत्तर लेखन एक्सट्रीम लेवल बहुत अच्छा होना चाहिए, मतलब बहुत बेस्ट होना चाहिए। जिसका जितना अच्छा लेखन होगा उतना बढ़िया वो जाके परफॉर्म करेगा मेंस में। पहली शर्त यही है, ठीक है। अब इस काम को हमको क्या करना चाहिए, सबसे पीक एनर्जी में करना चाहिए। यदि मैं शाम का टाइम आपको दे दूंगा ना तो किसी दिन मैं नहीं करवा पाऊंगा, किसी दिन आप नहीं कर पाओगे, वो फिर आपका टाइम क्या होगा पूरी। तो आपको सबसे हाईएस्ट एनर्जी पे इस काम को करना चाहिए। और ये होता है दिन की शुरुआत, दिन की सुबह। एक समय था कि मैं ये काम आपको सुबह छह बजे भी करवाता था, मॉर्निंग में, अर्ली मॉर्निंग। अब छह बजे चूंकि मेरा खुद के लिए मैंने शेड्यूल बनाया इस कारण से, क्योंकि वो नहीं बनाऊंगा तो फिर पूरा दिन मैं परफॉर्म नहीं कर पाऊंगा। वहां से मुझे एनर्जी मिलती है जो मैं अपने लिए टाइम थोड़ा सा इन्वेस्ट करता हूँ और फिर पूरा दिन आप लोगों के लिए काम कर पाता हूँ। तो पहले सुबह होता था कि मैं उठता था पाँच बजे, पाँच बजे आप लोगों को याद हो ये कोविड के पहले की बात है, फिर कोविड उसके बाद स्टार्ट हो गया था। अ, 2020 में मैंने आंसर राइटिंग स्टार्ट किया था अर्ली मॉर्निंग सुबह पाँच साढ़े पाँच बजे, और बहुत बड़ी संख्या में बच्चे उसमें जुड़ते थे। कई बार लगता है कि यार वो टाइम बेस्ट है, फिर से उस टाइम को फिर से स्टार्ट किया जाए, पर वो एक घंटे का टाइम हो जाता है। मैं चाहूँ तो फिर से उस टाइमिंग पे स्टार्ट कर सकता हूँ, उसमें बहुत सारे लोग जुड़ भी जाएंगे, सुबह उठ भी जाएंगे। उसके दो उद्देश्य हुआ करते थे। पहला होता था कि आप लोग तुरंत उठ जाएं और उठते ही एक क्वेश्चन लिख लें। तो आपने क्या किया, उठते ही अपना सबसे इंपॉर्टेंट वर्क कर लिया। इसके बाद आप फ्रेश होइए, इसके बाद आप दुनिया भर के बाकी काम करिए।
है ना। तो ये क्या था, सबसे बेस्ट था। मतलब यदि मैं कहूँ कि यदि आंसर राइटिंग का सबसे बेस्ट टाइम पीरियड क्या था, जो मैं वो करवाता था। कई बार मैं सोचता हूँ कि यार फिर से रीशेड्यूल कर दूँ, फिर से वो टाइमिंग ले आऊँ, फिर से सुबह उठते ही आप लोगों को एक आंसर राइटिंग करवा दूँ, आपको लिखवा दूँ, ठीक है। लेकिन फिर वो सुबह का टाइम अभी इस तरीके से मेरे शेड्यूल में बंद गया है कि उसमें मैं उठता हूँ और सुबह वो पाँच छः बजे साढ़े छः बजे तक वो टाइम पूरा चला जाता है, नहीं तो फिर वो टाइम मिस कर जाऊँगा मैं। फिर उस टाइम पीरियड को वो फिर क्या होता है कि एक घंटे की मेहनत करने के बाद लगता है कि यार दस पंद्रह मिनट थोड़ा सा रेस्ट कर लो फिर जाओ, ठीक है। <coughs> तो उत्तर लेखन एक अच्छा माध्यम बना था हमारा उस टाइम पे। यदि सोचेंगे इस चीज़ को, सोचा जा सकता है कि किया जाए। बाकी आप लोग को चाहिए कि आप लोग खुद इस बात को करें कि सुबह उठते ही आप लोग एक आंसर लिख सकते हो, नहीं लिख सकते। बहुत अच्छा तरीका हो सकता है कि सुबह उठिए, उठते ही एक आंसर लिख दीजिए, कुछ नहीं करना है। बट अब ये है कि आपके दिमाग में बैठाना पड़ेगा कि यार, क्योंकि सुबह उठते हो छह घंटे का एक तो आराम मिला होता है बॉडी को, दिमाग बिल्कुल शांत होता है, विचार नहीं होते किसी भी तरीके के, है ना। विचार आते आते दिमाग को आधे घंटे लग जाते हैं। अब उस टाइम पीरियड का यदि यूटिलाइज कर लो, सबसे मतलब बिल्कुल ताज़ा ताज़ा होता है। अब एक क्वेश्चन लिख लो, मज़ा आ जाएगा आपको। रात में ही अपने पास पेन कागज सब कुछ ले आओ, उसमें एक क्वेश्चन भी लिख दो कि सुबह उठते ही मुझे लिखना है इसे, कितना अच्छा हो सकता है। एक हैबिट आप ऐसी क्रिएट कर सकते हो। तो जो सबसे इंपॉर्टेंट वर्क हो सबसे हायर एनर्जी पे करना चाहिए। किसी का कोई भी काम हो सकता है। जैसे मुझे सबसे इंपॉर्टेंट वर्क लगता है हेल्थ का फिट होना, तो इसलिए सुबह उठते ही पहला मेरा काम होता है कि अपने शरीर पे ध्यान देना, ठीक है। क्योंकि हेल्थ नहीं होगा तो फिर सब बेकार, सब फिर सब मोह माया है। शरीर एक बार डाउन हो गया ना आपका, ये अभी तक इसलिए नहीं महसूस हो रहा, जो युवा हैं उनको लगता है कि यार हम तो कभी बीमार ही नहीं होंगे, लेकिन एक टाइम आएगा कि आपका शरीर भी टूट जाएगा। इसलिए सबसे प्राइमरी गोल यदि कोई हमारे लिए होना चाहिए तो हमारा स्वास्थ्य होना चाहिए। आप कल के दिन कुछ भी बन जाना, आप ias अधिकारी बन जाना, कुछ भी बन जाना, बट आपका जब तक स्वास्थ्य अच्छा नहीं होगा आप इंजॉय कुछ नहीं कर सकते हो। समझ रहे हो ना बात को? तो आपको अपने स्वास्थ्य को सबसे प्राथमिक रखना चाहिए, ठीक है। तो इसलिए प्राइमरी जब आप उसे कर दोगे तो फिर वो आपके लिए एक अलग ही एनर्जी बन के आ जाएगा, अलग ही कॉन्सेप्ट क्रिएट कर देगा, आपके ब्रेन को पूरी चेंज कर देगा। तो सुबह आपको उठना चाहिए, टहलना चाहिए और उससे आपकी बॉडी को चेंज मिलेगा। तो सबसे एनर्जेटिक काम, उससे क्या होगा, एनर्जी और बूस्ट हो जाएगी, मतलब एनर्जी उससे बढ़ भी जाएगी, सरप्लस हो जाएगी, उससे एनर्जी लेस नहीं होगी, डाउन नहीं जाएगी, बल्कि जितनी है उससे डबल हो जाएगी। तो सबसे एनर्जेटिक टाइम पीरियड पे सबसे एनर्जेटिक वर्क, ठीक है।
ये अपने दिमाग में बैठा लो। जो सब्जेक्ट कठिन लग रहा हो सबसे एनर्जेटिक टाइम पीरियड पे डाल दो। जैसे आप सुबह सुबह, मैं हमेशा आप लोगों को कहता हूं कि यदि पाँच बजे आप लोग जगने, कुछ लोग लेट नाइट सोते हैं ना, कोई फायदा नहीं होता उस चीज का, क्योंकि वो क्या कर रहे हो आप तीन साढ़े तीन बजे चार बजे यदि सो रहे हो, फिर आप उतना वो दस साढ़े दस बजे उठोगे भी तो, ग्यारह बजे उठोगे भी तो, लेकिन ग्यारह बजे में आधा दिन आपका खत्म और आपकी एनर्जी भी बहुत डाउन। जब आप उठोगे तो बहुत अच्छा फील होते हुए नहीं उठोगे। इसी चीज को आप रिवर्स कर दो, चेंज कर दो। क्या करो, आराम से ग्यारह बजे तक सो जाओ, और ग्यारह बजे तक सो सकते हो। कैसे सो सकते हो? यदि आप पांच बजे उठने का अपने दिमाग में एक मैसेज डाल दो, पांच बजे पर उठ जाओ, चार दिन उठ जाओ, पांचवें दिन ऑटोमेटिक रात को ग्यारह बजे नींद आने लग जाएगी। आपको जानबूझ के नहीं सोना पड़ेगा, पर ऑटोमेटिक ही नींद आ जाएगी। जब ऑटोमेटिक नींद आ जाएगी तो फिर सो जाओगे। तो आपको सुबह जल्दी उठना चाहिए, उठ करके थोड़ा सा अपनी बॉडी के लिए काम करना चाहिए ताकि एनर्जी थोड़ा बूस्ट हो जाए थोड़ा सा, क्योंकि शुद्ध हवा आपको सुबह ही मिल सकती है, वो आपको दोपहर में नहीं मिलेगी, वो आपको शाम को नहीं मिलेगी, वो एक ही टाइम पीरियड है, अर्ली मॉर्निंग का एक दो घंटा ही होता है, ठीक है। उससे आपकी बॉडी के अंदर इम्यून सिस्टम डेवलप होगा, आपकी बॉडी रोगग्रस्त जो है वो धीरे धीरे रोग मुक्त होती जाएगी, कंसंट्रेशन पावर बढ़ेगी, फोकस बढ़ेगी। कहीं पे हरी घास हो उसमें टहल के देखो आप, सात आठ दिन दस दिन बाद चेंज हो जाएगी बॉडी, चेहरे में चमक आ जाएगी, बहुत बदलाव आएगा। मतलब ये आप कंटिन्यूअस करके देखो और धीरे धीरे कुछ दिन बाद मन लगने लग जाएगा घूमने में, टहलने में, जाने में, सुबह जल्दी उठने में, और उसके बाद पढ़ लो, फिर कौन बुरा रोक रहा है आपको, उसके बाद आपको पढ़ लेना चाहिए। तो हेल्थ आपकी प्राइमरी नीड है, नहीं कुछ दिन बाद कमर से चले जाओगे, है ना, कमर आपको पूरी तरीके से क्या करेगा, तोड़ के रख देगी। बहुत ज्यादा टाइम नहीं लगता। आज के टाइम पे यदि सबसे ज्यादा लोग यदि किसी चीज से पीड़ित हो रहे हैं वो अपने कमर से हो रहे हैं, धीरे धीरे उनका कमर जा रहा है, कमर का पेन मतलब बहुत साधारण हो चुका है। क्यों? क्योंकि यदि पढ़ना भी है तो लेट के पढ़ते हो, या फिर आप लोग दीवार में टेक लेकर के पढ़ते हो। आप कभी पोस्चर चेक करिए ना, आपका पोस्चर कैसा है। तो आप बॉडी के पोस्चर पे ही काम नहीं करोगे तो कितने दिन तक चलेगा, एक साल बाद जवाब दे जाएगा, कमर के दर्द में कराहने लग जाओगे। टेबल मेज आपके पास है, आराम से बैठ के उसमें मतलब एक तरीका है पढ़ने का, उससे आपका कंसंट्रेशन पावर, आपकी ब्रेन की एनर्जी, सब कुछ काम करेगी। तो आप कभी भी ऐसे मत पढ़िए बहुत कैजुअल अप्रोच में, वो कितने दिन पढ़ पाओगे, कुछ दिन बाद बीमार हो जाओगे, वो बीमार होने के बाद फिर उबर नहीं पाओगे, पैसा भी बहुत खर्च कर दोगे और अपने आप को वो कर दोगे। तीसरी चीज, टाइम पैसा है, ये एक मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है। मतलब टाइम पैसा कैसे है, आप अपने टाइम को किसी को भी, आपके टाइम की कुछ तो वैल्यू होगी। हो सकता है अभी आप लोगों को लग रहा हो कि यार हम ये जीरो रुपए कमाते हैं, ठीक है, अभी आपको ये लगता होगा कि इससे क्या होगा, आपको टाइम की अपनी कीमत समझ में आ जाएगी। मान लीजिए कोई व्यक्ति है, वो दस हजार का महीना कमाता है, ठीक है, दस हजार का महीना कमाता है, तो देखा जाए तो एक दिन में साढ़े तीन सौ रुपए के आसपास होता है, तीन सौ साढ़े तीन सौ रुपए वो एक दिन में कमाता है, यानी कि ये वैल्यू हो गई उसके आठ घंटे काम करता है, आठ घंटे वर्किंग होता है तब। अब एक घंटे का भाग दे करके निकाल लो कि एक घंटे में कितना कमाता है, तो एक घंटे में मान लीजिए वो व्यक्ति, हम एवरेज मान लेते हैं कि चालीस पचास रुपए कमा रहा है एक घंटे में, चालीस रुपए मान लो कमा रहा है। अब चालीस रुपए उसकी एक घंटे की वैल्यू है, यदि कहीं पे एक घंटे दे रहा है तो चालीस रुपए उसे मिल रहे हैं, ठीक है। ये तो आपके टाइम की वैल्यू हो गई। मान लो आपका दोस्त ने आपका एक घंटा लिया, तो आप ये मान के चलिए, अब इस वैल्यू को आपको बढ़ाना है तो क्या करना पड़ेगा, आठ घंटे के अतिरिक्त जो आपका टाइम है अपने स्किल्स में काम करना पड़ेगा। अपनी अभी जो आप लोग कर क्या रहे हो, अभी जो स्टूडेंट लाइफ में आपको लग रहा है आप जीरो रुपए कमा रहे हो, आप जीरो नहीं कमा रहे हो, बल्कि अपनी टाइम की वैल्यू बढ़ा रहे हो, अपनी खुद की वैल्यू बढ़ा रहे हो। जब आप अपनी वैल्यू बढ़ाओगे, हर व्यक्ति की अलग अलग, एक व्यक्ति एक महीने में दस हजार कमा रहा है तो एक व्यक्ति एक लाख भी कमा रहा है, एक व्यक्ति पांच लाख भी कमा रहा है, एक व्यक्ति दस लाख रुपए महीने भी कमा रहा है, एक व्यक्ति बीस लाख भी कमा रहा है। बड़े बड़े बिजनेसमैन एक एक घंटे में लाखों कमा रहे हैं। ये कैसे हो रहा है? उन्होंने अपने टाइम की वैल्यू क्रिएट की। समझ रहे हो मेरी बात को? और ये वैल्यू कब क्रिएट होगी? जब आप अपनी टाइम की कीमत समझोगे। आपको सोच रहा है आप दो घंटे मूवी देख रहे हो, तो मूवी में तो आप दो सौ रुपए दे ही रहे हो, पर साथ में कितने रुपए दे रहे हो ये भी तो जोड़ो। एक घंटे इक्वल टू कितने रुपए, दो घंटे इक्वल टू कितने रुपए। तो ये भी आपको अपने दिमाग में एक चलते रहना चाहिए कि मेरा टाइम मेरा पैसा है, इसलिए मैं अपने टाइम को इन बीच नहीं कुछ कर सकता। अभी आपकी जो रियल कैपिटल है आपकी मनी है। तो टाइम को तीन चीजों में बांट के दी देखोगे कि हम हर समय कुछ ना कुछ कर रहे होते हैं। टाइम एक एनर्जी है और टाइम एक पैसा है, ठीक है। तो टाइम एक पैसा होने से टाइम की कीमत आपको पता चल जाएगी, वैल्यू पता चल जाएगी। और अभी जो आप अपना टाइम लगा रहे हो, इसीलिए तो लगा रहे हो ना, कल के दिन आपकी टाइम, आपका टाइम प्रीशियस हो जाए। अभी इन्वेस्टमेंट कर रहे हो आप पढ़ाई पे, कल के दिन आपका सिलेक्शन होगा तो क्या होगा, आप प्रीशियस हो जाओगे, कीमती हो जाओगे। और यदि कुछ नहीं करोगे तो कल के दिन आपकी वैल्यू यही लगेगी, पांच हजार, छह हजार, दस हजार, पंद्रह हजार, बीस हजार। यदि अभी आपने थोड़ा सा अपने टाइम की वैल्यू समझनी चालू कर दी तो कल के दिन आपकी वैल्यू वही बढ़ जाएगी, अधिकार भी मिल जाएंगे आपको, अधिकारी भी बन जाओगे। अभी का इन्वेस्टमेंट आपकी आने वाले समय पे टाइम की वैल्यू क्रिएट करेगा। इसलिए टाइम को आपको वेस्ट नहीं करना चाहिए। Time is money, most important, इससे बड़ा कुछ भी कॉन्सेप्ट नहीं हो सकता है। तो जब आप ये समझ के चलोगे, इसके बाद आपके अंदर बदलाव आने लग जाएंगे, अपने टाइम का रेस्पेक्ट बढ़ने लग जाएगा, अपने टाइम की एनर्जी के अकॉर्डिंग आप काम करने लग जाओगे।
ठीक है? तो आप इन तीन चीजों को यदि समझें और समझ के काम करें, इसलिए मैं कुछ चीजें इस तरीके से आपके जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीजें हैं जहां पे सबसे ज्यादा एनर्जी लगती है, जैसे हमारी फोन में बात करना, फोन में बात करना आपका बहुत इंपॉर्टेंट वर्क नहीं है, क्योंकि उसमें <clears throat> आपकी पूरी एनर्जी नहीं लग रही है। सबसे जो काम पे, जैसे मान लो टीवी देखना, टीवी देखना, सीरियल देखना, या फिर कोई भी आप यूट्यूब पे क्लास देख रहे हो या कोई भी ऐसा काम देख रहे हो जिसमें आपका एफर्ट नहीं लग रहा है, एफर्ट किसका लग रहा है, सामने वाले का, तो वो काम आप लेस एनर्जी में कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, वो आपकी एनर्जी लगी नहीं रही वहां पे। तो जब आपकी एनर्जी नहीं लग रही है तो आप उसको लेस एनर्जी पे डाल दो। जहां पे आपका हंड्रेड परसेंट एफर्ट लग रहा है, जैसे आंसर राइटिंग, किसका एफर्ट लगेगा, नोट्स मेकिंग, नोट्स बनाना, बुक्स को पढ़ना, बुक रीडिंग, किसका एफर्ट लगेगा, आपका एफर्ट लगेगा। यदि जहां पे आपका हंड्रेड परसेंट उसको आप हाईएस्ट पीक एनर्जी पे रखिए उसे। और ये नहीं कि सुबह उठे उठते ही आप फ्रेंड से बात कर रहे हैं, घर से बात कर रहे हैं, फिर वो क्या है, क्या फायदा, आपने अपनी पीक एनर्जी को वेस्ट कर दिया। तो पीक एनर्जी को अपने बचाना है और वहां पे कठिन से कठिन काम डालना है ताकि वो काम आपको आसान लगने लग जाए। जो सब्जेक्ट कठिन लग रहा है उसको पीक एनर्जी पे डाल दीजिए, सबसे पहले उसे पढ़ लीजिए। तभी कहते हैं हमारे बड़े बुजुर्ग क्यों कहते थे सुबह उठ के बेटा पढ़ लिया करो, सबसे ज्यादा याद होता है सुबह याद होता है। हमें उनकी बातें समझ में नहीं आती थी ना, लेकिन अब बात समझ में आ रही है ना कि वो क्यों ये बात कहते थे। उन्हें पता था कि ये पीक एनर्जी का टाइम पीरियड होता है। आपके गार्जियन क्यों चिल्लाते रह गए कि बेटा सुबह उठा करो, क्यों? क्योंकि उनको पता था कि सुबह उठ के टहल आएगा ना, इसकी एनर्जी पीक हो जाएगी, बढ़ जाएगी, डबल एक्स में हो जाएगी। लेकिन आपको क्या हुआ, उनकी बात मजाक में लगी और इस कारण से कभी आपने महत्व नहीं दिया। इसलिए सुबह अर्ली मॉर्निंग उठने से आपकी एनर्जी बढ़ती है। समझ रहे हैं बात को? इसलिए अपनी एनर्जी को बढ़ाइए, इसको खत्म मत करिए, इसको तोड़िए मत। मैं बहुत साधारण सी बात आपको सिखा रहा हूं, इसलिए टाइम मैनेजमेंट में ये चीज आपको सीखनी बहुत जरूरी है, ठीक है ना। इसलिए मैं उत्तर लेखन सबसे पहले करवाता हूं, नहीं मैं शाम को भी क्लास में भी करवा सकता हूं। इसलिए उत्तर लेखन सबसे पहले हम करके फ्री हो जाते हैं, ठीक है। तो उत्तर लेखन पहले करवाने के पीछे का मर्म आप समझ गए होंगे अब मेरा, कि मैं क्यों, क्योंकि ये सबसे हाईएस्ट एनर्जी पे करते हैं, क्योंकि मेरी प्राथमिकता में सबसे ज्यादा यदि कोई भी सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहा है, यदि उसको सबसे महत्वपूर्ण काम कोई करना चाहिए तो डेली आंसर राइटिंग करना चाहिए, क्योंकि यही वो जरिया है जो आपको भवसागर से पारे तारेगा, जो आपको upsc के सागर से तार देगा। और जिसका उत्तर लेखन अच्छा नहीं हुआ वो कुछ नहीं कर सकता है, उसको महत्व ही नहीं पता, क्योंकि उसको एग्जाम का पैटर्न ही नहीं पता, उसको सिलेबस ही नहीं पता। इसलिए ये हमारा सबसे इंपॉर्टेंट वर्क है, इसलिए हम इसको सबसे पहले करते हैं और ये रेगुलर करते हैं, ठीक है ना। समझ रहे हो मेरी बात को? इसलिए समय को इस हिसाब से आपको बांट लेना चाहिए, अपने एनर्जी के हिसाब से, अपने कार्य विभाजन के हिसाब से, ठीक है ना।